श्री वासुदेव नारायन ना मंदिर आगर लिम्डाना व्रक्ष एठे धोलिया उपर दक्षिना दे मुखार विन्दे विराजमान हता अने माथे धोली बागमान दी हती अने धोलो खैस पेर्यो हतो अने धोली चाबर ओडी हती अने पीला पुष्पना तोरा बागमा विराजमान हता अने बेकान उपर पिला पुष्प ना गुच्छ विराजमान हता अने तेक गुच्छ नी उपर गुलाब ना पुष्प विराजमान हता अने कंठने विशे पिला पुष्प ना हार विराजमान हता अने जमना आत्मा धोलू सेवतीनू पुष्प तेने फेराव दाहता अने पोताना मुखार विंदनी आगल मुनी तथा देश देशना हरी भक्तनी सभाबराईने बेठी अती पची श्री जी माराजे मुनी प्रत्ती प्रश्ण पुछ्यो जे एक हरीजन छे ती संसारने तजीने निश्रयो छे अने अती तिव्र वैराग्य वालो तो नथी अने देहे करीने तो वर्तमान यथार्थ पाले छे अने मनमा थोड़ी थोड़ी संसारनी वासना रही छे तेने विचारे करीने खोटी करी नाखे छे एवो एक त्यागी भक्त छे अने तेने भगवाननो निश्चै पन द्रड़ छे अने वरी बीजो ग्रुहस्त भक्त छे तेने पन भगवाननो निश्चै द्रड़ छे अने आगनाय करीने घरमा रहो छे अने संसार थकी उदास छे अनि जेतली त्यागी ने जगतमा वासना छे तेतली ते ग्रुहस्थने पर वासना छे ए बे जे बगवानना भक्त तेमा कौन श्रेष्ठ छे पजी मुक्तानन स्वामी बोल्या जे ए त्यागी भक्त श्रेष्ठ छे त्यारे श्री जी महाराज बोल्या जे ओल्यो मुझाईने पोतानी मेले भेक लईने निश्रयो छे ते केवी रिते श्रेष्ठ छे अने गुरुहस्थ तो आगनाय करीने घरमा रहो छे ते केवी रिते निउन छे पची श्रीजी माराजना प्रष्णनु मुक्तानन्द स्वामी बहु प्रकारे समाधान करिऊं ये माराज तमें उत्तर करो पची श्रीजी माराज बोला जे त्यागी होई अने तेने सारी पेठे खावा मए अने जो काची मतीवाव होई तो पाची संसार्नी वासना रदैमा उदै थाए अथ्वा गणू दुख पड़े तोपन पाची संसारनी वासना उदई था एवा त्यागी करतां तो गुरहस्थ गणू सारो केम जे गुरहस्थ भक्त ने जारे दुख पड़े अथ्वा गणू सुख आवी पड़े त्यारे ते एम विचार राखे जे रखे मारे आमाथी बंधन थाए इवू जानीने ते संसार माथी उदास रहे माटे त्यागी तो ते खरो जे जने संसार मुक्यों ने पाची संसारी वासना रहे इज नए अने गुरहस्थ तो वासना वाला त्यागी करता घणूस्रेश्ट छे जो गुरुहस्थना धर्म सच्वाई तो, पान गुरुहस्थना धर्म तो घणा कठानी छे अने अनन्त प्रकारना सुख दुख आवी पड़े त्यारे संतनी सेवा माथी अने धर्म माथी मनने आडू अवरू दोलवा दे नहीं अने एम समझे जे संतनो समागम मलो छे तेतो मने परम चिंता मनी अने कल्प व्रुक्ष मलो छे अने धन, दौलत, दिकरा, दिकरी एतो सर्वे स्वप्रतुल्य छे अने साचोलाब ते संतनो समागम मलो एज छे एम समझे अने गमे तेवू भारे दुख आवी पड़े पन तेने करीने पाचो पड़े नहीं एवो जे गुरुहस्थ ते अतीश्रेष्ठी छे अने सव करता भगवानना भक्त थावू एक घणू कठानी छे अने भगवानना भक्त नो समागम मलो गणो दुर लब छे एम कहिने ते उपर श्री जी महाराजे भगवान अने संतना महिमाना मुक्तानंद स्वामीना किर्तन गवराव्या पची मुक्तानंद स्वामी प्रश्ण पूँछो जे श्रुती मां एम कईउं छे जे अन्ते या मती ही सा गती ही एवी रिते कईउं छे जे अन्तकारे भगवानने विशे मती रहे तो गती थाए अने न रहे तो न थाए एवो ए श्रुतीनों अर्थ बहासे छे त्यारे जे भगती करी होई तेनों शोव विशेश छे साथ भगवान नी प्राप्ति धायी छे तेनें अन्तकाले समुरुथी रहे अथ्वा न रहे तो । पन तेनों अकल्यान थाई नहीं तेनी तो भगवान रक्शा करें चे औने झे भगवान थकी विमूख ची ते तो बोलता चालता दे मुके चे तो पन तेनू कल्यान थातू नथी अने मरीने यम पुरी मां जायी छे अने केकल्याक पापी कसाय होई ते बोलता जालता देह मुगे छे अने भगवान नो भगत होई अने तेनू अकाल मृत्यू थयो ते माटे शू तेनू अकल्यान थाशे अने ते पापीनु शुक कल्यान थाश wonder नहीं जिथाई ट्यारे ए श्रुतीनों अर्थ एम करवो जे जेवी हम्ला एने मती छे तेवी अंतकारे गती थाई छे माते तेजे भग्त छे तेनी मतीमा एम रह्यूं छे जे मारू कल्यान तो थै रह्यूं छे तो तेनू कल्यान अंतकाले थाई रहूं छे अने जेने संतनी प्राप्ती नथी थाई अने भगवान ना स्वरूपनी पर प्राप्ती नथी थाई तीनी मती मां तो एम वर्ते छे जे मुँ अगडानी छू अने मारू कल्यान नहीं थाई तो जेवी एनी मती छे तेवी एनी अंतकारे गती थाई छे अने जे भगवानना दास थया छे तेने तो काई करू रहो नथी एना दर्शने करीने तो बीजा जीवनू कल्यान थाई छे तो एनू कल्यान थाई एमा शूकेवू पर भगवाननु दास पणू आवू ते घणू कठन छे केम जे भगवान ना दास होई तेना तो ए लक्षन छे जे देने मिथ्या जाने अने पोताना आत्माने सत्य जाने अने पोताना जे स्वामी तेने भोगव्याना जे पदार्थ तेने पोते भोगवाने अर्थे इच्छेज नहीं वजनाम्रुतं एवी रिते गड़डा प्रत्थम प्रक्रणु जवदुगू वजनाम्रुत थयों